Hello viewers, I Doctor S B K Lal welcome you all in my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि विभिन्न बीमारियों बीमारियों और उससे उसका जो होम्योपैथिक इलाज है, साथ ही बीमारियों से संबंधित और उसके इलाज से संबंधित और बहुत सारी जानकारियाँ मैं इस पर डालते रहता हूँ। तो जो भी वीडियो डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक आराम से पहुँचे, आसानी से पहुँचे, इसके लिए ज़रूरी है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम आपके लिए लेकर के हैं Alopecia अर्थात गंजापन। तो मेडिकली हम जो इसके लिए शब्द यूज करते हैं वो है Alopecia. तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि Alopecia क्या है। तो इसमें बाल झड़ने का मुख्य रूप से हम देखते हैं कि बाल झड़ता है और गंजापन हो जाता है, लेकिन ये सर से बाल ही झड़ने की प्रक्रिया नहीं है, बल्कि हम देख सकते हैं कि इसमें दाढ़ी, भौं, pelvic region, genital part part या और कहीं से भी बाल झड़ सकता है। कभी-कभी तो पूरे शरीर का ही बाल झड़ जाता है और पूरे शरीर का ही बाल प्रभावित होता है। तो इसको ऑटो इम्यून डिजीज़ के भी श्रेणी में रखा जाता है। कुछ जो Alopecia का Alopecia का केस होता है वो ऑटो इम्यून डिजीज़ के श्रेणी में आता है और तब सचमुच में ही थोड़ा सा इलाज क्रिटिकल हो जाता है। लेकिन हम देखेंगे वीडियो के अंत में हम आपको कुछ होम्योपैथिक दवाई के बारे में बताएंगे और आप ये भी देखेंगे कि इन दवाइयों के प्रयोग से कैसे बहुत आसानी से Alopecia जो बीमारी है वो ठीक हो जाती है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि Alopecia कितने तरह का होता है। Androgenic alopecia, alopecia areata, traction alopecia, telogen alopecia, anagen alopecia, इस तरह से मुख्य रूप से इसको हम पांच कैटेगरी में रख सकते हैं। पांच टाइप्स होता है Alopecia का। और ये भी समझ लेने बात वाली बात है कि हर एक तरह का Alopecia ऑटो इम्यून डिजीज ही नहीं है, बल्कि कुछ जो जैसे Alopecia एरिएटा सब है तो ये सब ऑटो इम्यून डिजीज की डिजीज के श्रेणी में आता है, लेकिन हर एक Alopecia ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है। और हम थोड़ा सा थोड़ी सी जानकारी ले लें कि अलग-अलग तरह के Alopecia में कहाँ कहाँ कौन-कौन से लक्षण उपस्थित होते हैं। जैसे एंड्रोजेनिक Alopecia होता है तो इसमें बाल कमज़ोर हो जाता है और इसका कारण जेनेटिक भी हो सकता है। और Alopecia एरिएटा की बात करें तो इसमें क्या होता है कि पैच में बाल झड़ता है। देखेंगे कि एक रुपये का सिक्का या दो रुपये के सिक्का के बराबर पैच बन गया है और वहाँ बाल झड़ जाता है। उसके अलावा होता है ट्रैक्शन Alopecia, तो इसमें देखेंगे कि बगल से बाल झड़ता है, जैसे सर है तो ये जो ललाट है उसके नज़दीक से बाल झड़ना शुरू हो जाएगा। और टेलोजन Alopecia, एंड्रोजन Alopecia ही की तरह होता है। तो इस तरह से अलग अलग Alopecia के बारे में हमने जाना। अब हम जानते हैं कि कौन सा कारण होता है। तो कई बार इसका कारण जो कुछ केमिकल्स हम यूज करते हैं कॉस्मेटिक्स में या शैम्पू, सोप या ऑयल के रूप में, तो वो भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। फिर एक समस्या है कि जैसे प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन ये सब की कमी हो जाए तो वो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर होता है। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है वो है कि हमारा मानसिक तनाव। एक कहानी है लेनिन के बारे में जो वो शाम में बहुत चिंतित हो गए अपने देश के बारे में ही कैसे उसका पुनर्निर्माण किया जाए, और सुबह उठे तो उनका पूरा बाल सफ़ेद हो गया था। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि मानसिक चिंता, तनाव का कितना ज़्यादा असर पड़ता है। फिर अन्य जो फैक्टर्स हैं वो है बढ़ता तनाव या हाइपरटेंशन के लिए जो हम दवाई लेते हैं, या फिर ऑटो इम्यून डिजीज़ हो सकता है, या फिर लंबा और गंभीर बीमारी को शरीर भुगत रहा हो, या फिर माने गर्भ निरोधक जो पिल्स लेते हैं, कंट्रासेप्टिव पिल्स, वो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर हो सकता है, या फिर आनुवंशिक कारण हो सकता है। और कई महिलाओं में आप देख सकते हैं कि जब वो प्रेग्नेंट होती हैं तो उनका बाल झड़ने लगता है, या फिर कुछ महिलाओं में जब मोनोपॉजल स्टेज आता है उस समय बाल झड़ने लगता है। इसके अलावा आर्थराइटिस, गाउट, डायबिटीज़ सबके मामले में भी बाल झड़ने की शिकायत देख सकते हैं। और कैंसर सबके मामले में ख़ास तरह से जबकि कीमोथेरेपी दिया जाता है तो बाल झड़ जाता है। उसके अलावा कुछ स्टेरॉइड वाला जो दवाई सब लेते हैं हम, तो उससे भी बाल झड़ने का कंप्लेन हो सकता है। अब बाल ये सिम्टम्स सब इसका देखिएगा तो कहीं बगल से बाल झड़ता हुआ दिखाई देगा, या कहीं दाढ़ी से, कहीं मूछ से, कहीं भौं से, तो अलग अलग जगह से बाल झड़ता हुआ दिखाई देगा। कई बार नाखून भी टूटता हुआ प्रतीत होगा। उसके बाद जांच की बात करें तो सी रिएक्टिव प्रोटीन जिसको हम सीआरपी कहते हैं, या फिर सीबीसी विथ ईएसआर या सीरम आयरन, और जैसा कि हम ऑटो इम्यून डिजीज़ के मामले में एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडी टेस्ट करवाते हैं तो हमने जाना कि इसमें भी जो बाल झड़ने का भी मामला होता है, एरिएटा का, Alopecia एरिएटा का, या कुछ ऐसे ही Alopecia के जो केस होते हैं वो ऑटो इम्यून डिजीज़ से संबंधित होते हैं। तो ऑटो इम्यून डिजीज़ के लिए जो anti nuclear antibody A N A test होता है वो करवाया जाता है। इसके अलावा थायराइड हार्मोन टेस्ट या फिर मतलब टेस्टोस्टेरोन टेस्ट या फिर L H F S H, ये सब भी जांच करवाया जाता है। बहुत तरह का इलाज है। आप किसी से पूछिए कि बाल झड़ रहा है तो कोई कहेगा कि बाल मुड़ा करके अंडा थोपिए, कोई कहेगा मिट्टी से, चिकनी मिट्टी से बाल को धोइए, कोई कहेगा मुल्तानी मिट्टी से धोइए। इसी तरह से बहुत सारा इलाज है इसके लिए।
एक बहुत ही प्रचलित नुस्खा है जिसमें हम आंवला, शिकाकाई और रिठा को 50-50 ग्राम लेकर के उसको कूट लेते हैं और फिर उसको 20 मिनट तक गर्म पानी में उबाल करके उसके पानी को रख लेते हैं शीशी में, उससे बाल धोते हैं। उसके अलावा जो चावल है उसको धो करके उसके पानी से बाल को धोना भी बहुत अच्छा माना जाता है। तो इस तरह से इसका बहुत इलाज है। और मतलब जो कुछ हर्ब्स है जैसे एलोवेरा या प्याज का रस, ये सब भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कभी कभी देता है और कभी कभी ये सब सारा इलाज बेकार हो जाता है। और कई बार हम देखेंगे कितन जो भी चीज़ बीमारी देख लीजिए, सबको जो रिसर्च हो रहा है तो सब का रिलेशनशिप इसके से बताया जा रहा है। डाइट प्लान की बात करें तो जो पौष्टिक भोजन है, मछली, नींबू, अंडा, अखरोट, आलमंड, गाजर का जूस, मटर और पालक, ये सब का कहा जाता है खाने के लिए। और मीठा तला हुआ पदार्थ, सॉफ्ट ड्रिंक, स्मोकिंग, ये सब मनाही है लेने से। और अगर होम्योपैथिक दवा की बात करें तो इसमें सबसे जो माने Alopecia एरिएटा के मामले में सबसे जो प्रचलित दवाई है वो है सिफलिनम। और हम एक आपको अपना केस टेकिंग के बारे में बता रहे हैं कि एक बार हम दिल्ली यात्रा पर थे तो वहाँ एक बहुत बड़े पदाधिकारी के यहाँ मेरा रुकना हुआ। तो उनका जो है सो बाल झड़ रहा था पैच में, तो एक प्रतिष्ठित homoeopathic clinic में इलाज भी ले रहे थे। तो उन्होंने कहा कि देखिए मेरा इलाज ठीक कीजिए, कुछ फ़ायदा भी उनको हो रहा था। तो मैंने उनको सिफलिनम दिया वन एम में पंद्रह दिन पर एक खुराक खाने के लिए, और उसके साथ ही मैंने जेबुरेंडी तीस पावर में सुबह शाम और मतलब वह जेब्रेनम रात में एक बार खाने के लिए दिया। और इस तरह से दो से तीन महीना में पूरा समूल उनका बीमारी नष्ट हो गया। आज पता भी नहीं चलता है कि मतलब उनको Alopecia एरिएटा हो गया है, हो गया था। तो इस तरह से कई बार बहुत कम दवा में होम्योपैथी दवाई का जो नुस्खा है बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिखलाता है। लेकिन मतलब सेल्फ मेडिकेशन से बचना चाहिए, पूरा केस टेकिंग प्रॉपर वे में करवाना चाहिए। और जो कभी कभी कॉन्स्टिट्यूशनल जो रिमेडी होता है वो रामबाण साबित होता है। तो Alopecia एरिएटा के मामले में हम देख सकते हैं कि कितना ही कितना प्रभावशाली होता है ये सिफलिनम। लेकिन कुछ केस में हम देख सकते हैं कि जब कि सिफलिनम से लाभ नहीं होता है तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, तो ऐसे केस में हम कहते हैं कि आप पहले सोरिनम ले लीजिए फर्स्ट जो संडे है वन एम में, फिर दूसरे संडे को ट्यूबरकुलिनम लीजिए, फिर तीसरे संडे को आप सिफलिनम लीजिए और मतलब चौथे संडे को थूजा ले लीजिए, वन एम पोटेंसी में हम देते हैं। और फिर जिस दिन ये दवाई देते हैं उस दिन चौबीस घंटा तक कोई दूसरी दवा नहीं देते हैं। और उसके अलावा कुछ रूटीन दवाई सब होता है, जैसे आँख, कान, नाक मतलब जहाँ जहाँ आपका बाल है, दाढ़ी का बाल है, भौं का बाल है, ये सब झड़ रहा है तो उसके लिए सेलेनियम देते हैं। सेलेनियम में थोड़ा थोड़ी कमजोरी भी महसूस होती है। प्राइवेट पार्ट का भी बाल झड़ता है तो उस केस में सेलेनियम बहुत अच्छी दवा है। और साधारणतः बाल झड़ता है, कोई कारण समझ में नहीं आए और गर्मी से परेशान हो पेशेंट तो उसके लिए दवा होता है एसिड फ्लोरिक। और बाल सफ़ेद भी हो रहा हो और झड़ रहा हो और मेंटल टेंशन हो तो उसके लिए दवाई होता है एसिड फॉस। और जब बाल में मतलब खुश्क हो गया हो और मतलब उसमें से चमड़ा सब उधरे या सिर पर बहुत खुजली मचे तो उसके लिए दवाई होता है मेजेरियम। इसके अलावा हम देखेंगे कि पीली पीली फुंसी के साथ बाल झड़ता है और जांघ भारी जैसा अनुभव होता है तो उसके लिए दवाई होता है एसिड नाइट्रिकम। उसका टंग भी देखना बहुत ज़रूरी होता है, उसमें टंग जो है सो मैप लाइक टंग टंग होता है। इसके अलावा हम देखेंगे कि सर में जो खुश्की है उसके कारण बाल झड़ रहा है तो काली कार्ब दिया जाता है तीस पावर में, लेकिन उसको खाली पेट में नहीं देते हैं, भोजन नाश्ता के बाद देते हैं। इसके अलावा जब दाढ़ी का बाल झड़ रहा होता है तो उसके लिए दवाई होता है एनेथेरम। और मतलब मीठा खाने की प्रवृत्ति हो और मतलब आक्रामक हो, लड़ाई मतलब उसका हो जाता हो और पेशेंट थोड़ा सा दुबला पतला हो तो उसके लिए दवाई होता है लाइकोपोडियम। इसी तरह से जो दुग्धपान कराने वाली महिलाओं का जो मतलब बाल झड़ता है तो उसके लिए दवाई होता है कार्बोवेज। और डेंड्रफ के साथ और एक्जिमा के साथ बाल झड़ रहा हो तो दवाई होता है ग्रेफाइटिस। इसी तरह से अगर मतलब गुच्छा में बाल झड़ रहा हो तो दवाई होता है फास्फोरस। तो इस हिसाब से खुजली के साथ बाल झड़ रहा हो, बहुत खुजली हमेशा रहता हो और जू वो सब नहीं हो तो उसके लिए दवाई होता है विनका माइनर। और जो गेनिक प्रॉब्लम के साथ सफ़र कर रही हो महिला, तब अगर मतलब बाल झड़ रहा हो और मर्दाना सा उसका चेहरा हो, लंबा दुबली सी महिला हो, हाथ पाँव में पानी लग रहा हो तो उसके लिए दवाई होता है सीपिया। इसके अलावा हम देखेंगे कुछ पेटेंट सब भी है जो बहुत अच्छा काम करता है। उसमें एक पेटेंट होता है आपको जर्मनी की जो कंपनी है रेकवेज, उसके द्वारा बनाया हुआ प्रोडक्ट है आर एटी नाइन। उसी तरह से दूसरा प्रोडक्ट है स्केल्पटॉन, तो उसका वो भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। उसके अलावा एच एस एल का एक प्रोडक्ट है ए सी हैश फोर, ये भी बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा भी हम बहुत सारी दवा सबको देख सकते हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट है कि हम कारण को फाइंड आउट करें और कारण को फाइंड आउट करके हम उसका तदनुसार इलाज करें। और कोई ना कोई जो मेडिसिन है उसका कुछ ना कुछ की पॉइंट होता है। जैसे एक बहुत ही प्रचलित दवाई है Alopecia के मामले में, और वो दवाई है थूजा। तो थूजा के मामले में देखेंगे कि जेनेटिक कारण होगा, फैमिली हिस्ट्री होगा, उसका फादर गंजा होगा, उसकी मदर गंजी होगी, या मतलब ऐसा देखेंगे कि उसके दादाजी गंजा रहे होंगे, या फिर हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण जो बाल झड़ता है, तो उसके लिए बहुत ही उपयोगी दवाई है थूजा।
और मतलब जो बाल पक भी रहा हो और जो फॉल हो रहा हो मतलब बाल का झड़ना जारी हो और गर्मी से परेशानी बढ़ रही हो तो फिर एसिड फ्लोरिक बहुत अच्छी दवा है। और बंचेज में बाल झड़ रहा हो तो उसके लिए फास्फोरस भी है, उसी तरह से नेट्रम म्यूर भी है, लेकिन साथ साथ आप फास्फोरस और नेट्रम म्यूर नहीं दे सकते हैं। क्या है कि कई बार फास्फोरस और नेट्रम म्यूर एक दूसरे का काट हो जाता है। तो इस तरह से हम इसमें दवाई का सिलेक्शन करते हैं और बहुत सारा जांच भी है। और कई बार हम देखेंगे कि कई बार जो डर्मेटोलॉजिस्ट हैं या हेयर स्पेशलिस्ट हैं तो उनके यहाँ भी जा कर के कई बार सफलता नहीं मिलती है। तो अगर मतलब जड़ से इसको ठीक करना है तो होम्योपैथी दवा बहुत अच्छा है। ख़ास करके हम देखते हैं कि अंग्रेजी में कई बार इम्यूनो सप्रेशन वाली दवा सब दे दी, दी जाती है। तो इससे क्या होता है कि तत्कालिक रूप से कई बार फ़ायदा मिलता है, लेकिन आगे चल कर के क्या होता है कि आदमी गंभीर बीमारी सबसे सफ़र करने लगता है। ख़ास करके कोई फ्लू हो या महामारी हो तो एक बीमारी तो बाल के मामले में तो कभी-कभी सफलता मिलती है, लेकिन अन्य बीमारी का शरीर शिकार हो जाता है। तो इस तरह से प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद हम जो अलग-अलग तरह का Alopecia होता है उसको हम देखें और उसके हिसाब से उसका ट्रीटमेंट करें, उसका पूरा हिस्ट्री करवाएं, तो बहुत ही सहज रूप में कई बार एक से दो दवा लेकर के हम ठीक कर सकते हैं। तो बहुत ही प्रचलित दवाई है इसका सिफलिनम या फिर ये बोरेंडी तीस या फिर मतलब एसिड फॉस, ये सब बहुत कॉमन दवा है और बहुत प्रचलित दवाएं हैं। तो इन सब का सेवन किया जा सकता है या फिर हिस्ट्री लेकर के जो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है उसको लेकर के हम लाभ उठा सकते हैं।